एकलव्य विद्या संकुल।
अगले वीडियो में आपने पूरी कहानी सुनी, समझी, शब्दार्थ भी समझे, मुहावरे भी समझे। अब अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हुए पहला जो प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्य किसने किससे कहा और क्यों, बताइए। उसमें पहला वाक्य है, माँ, मैं उसकी गंदी आदत छुड़ा कर रहूँगी। यह वाक्य नन्ही ने अपनी माँ से कहा, क्योंकि बिच्छू ने उसे डंक मार दिया था। दूसरा वाक्य है, क्या करूँ, डंक मारना मेरा स्वभाव है। यह वाक्य बिच्छू ने नन्ही से कहा, क्योंकि बिच्छू अपनी गंदी आदत का गुलाम है। तीसरा वाक्य, तुम यह गंदी आदत छोड़ दो, नहीं तो मुसीबत में कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा। यह वाक्य नन्ही बिच्छू से कहती है, क्योंकि अगर बिच्छू अपनी गंदी आदत नहीं छोड़ेगा तो कोई मुसीबत में उसकी मदद करेगा नहीं और बिच्छू के प्राण संकट में पड़ सकते हैं। चौथा वाक्य, भलाई करना मेरा स्वभाव है। यह वाक्य नन्ही बिच्छू से कहती है, क्योंकि बिच्छू अपनी गंदी आदत का गुलाम है, लेकिन नन्ही जो है उसका स्वभाव अच्छा है, इसलिए वह भलाई करना मेरा स्वभाव है ऐसा कहती है। पांचवा वाक्य, मैं वचन देता हूँ कि अब मैं किसी निर्दोष जीव को डंक नहीं मारूँगा। यह वाक्य बिच्छू नन्ही से कहता है, क्योंकि बिच्छू ने बिच्छू जब मुसीबत में था तो नन्ही ने उसे बचाया, इसलिए बिच्छू का हृदय परिवर्तन हो गया और उसने कहा कि मैं कभी निर्दोष जीव को डंक नहीं मारूँगा। अब स्वाध्याय की ओर पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है, नन्ही कौन थी? इसका उत्तर है, नन्ही एक बतख थी। दूसरा प्रश्न, बिच्छू कहाँ फंस गया था? इसका उत्तर है, बिच्छू दलदल में फंस गया था। तीसरा प्रश्न है, बिच्छू को क्यों पछतावा हुआ? इसका उत्तर है, बिच्छू को पछतावा हुआ क्योंकि नन्ही ने उसे दूसरी बार बचाया, फिर भी वो नन्ही को डंक मारने वाला था। चौथा प्रश्न, नन्ही ने क्या निश्चय किया? इसका उत्तर है, नन्ही ने यह निश्चय किया कि वह बिच्छू की गंदी आदत छुड़ाकर रहेगी। पांचवा प्रश्न, नन्ही ने बिच्छू को क्यों बचाया? इसका उत्तर है, नन्ही ने बिच्छू को बचाया क्योंकि नन्ही ने सोचा कि शायद उसने अपनी गंदी आदत छोड़ दी हो। छठा प्रश्न, बिच्छू के स्वभाव के बारे में माँ ने नन्ही से क्या कहा? इसका उत्तर है, बिच्छू के स्वभाव के बारे में माँ ने नन्ही ने नन्ही से कहा कि बिच्छू अपनी गंदी आदत का गुलाम है, तुम चाहे उसे कितने भी बार बचाओ वह तुम्हें बार बार डंक मारता रहेगा। सातवां प्रश्न, नन्ही ने अपने स्वभाव के बारे में क्या कहा? इसका उत्तर है, नन्ही ने अपने स्वभाव के बारे में कहा कि भलाई करना मेरा स्वभाव है। उसके बाद घटनाओं को उनके सही क्रम में लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पे सारे जो वाक्य दिए हैं उनको हमें क्रम में लिखना है। इसमें पहला क्रम आएगा ड। नन्ही ने बिच्छू को दलदल में फंसा हुआ देखा। फिर उसके बाद का क्रम आएगा क। नन्ही ने बिच्छू को दलदल से निकालकर सूखे स्थान पर रख दिया। उसके बाद का क्रम है बिच्छू ने नन्ही को डंक मार दिया, यानी कि ई। बिच्छू ने नन्ही को डंक मार दिया। उसके बाद का क्रम है ब। नन्ही अपनी माँ के पास चली गई। उसके बाद का है अ। नन्ही बिच्छू की आवाज़ सुनकर दौड़ती आ गई। अब आगे का प्रश्न, इकाई में से पाँच संज्ञा ढूंढिए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो बच्चों, इसमें उदाहरण भी दिया है। एक संज्ञा शब्द ढूंढा है बिच्छू, यह एक संज्ञा है और इसका वाक्य में प्रयोग किया है। बिच्छू दलदल में फंस गया था। तो ऐसे हम पाँच वाक्य, पाँच शब्द इकाई में से ढूंढेंगे और उसका वाक्य में प्रयोग करेंगे। यहाँ पर मैंने पाँच संज्ञा शब्द ढूंढे हैं इकाई में से और उसका हम वाक्य में प्रयोग करेंगे। पहला है नन्ही।
तो इसका वाक्य में प्रयोग कुछ इस तरह होगा, नन्ही एक बतख थी। दूसरा संज्ञा शब्द है दलदल। तो दलदल का वाक्य में प्रयोग इस तरह होगा, दलदल एक ऐसी गीली जमीन है जिस पर खड़ा होने पर पाँव अंदर धंसता जाए। उसके बाद तीसरा है प्रसन्न। तो इसका वाक्य होगा, नन्ही प्रसन्न होकर थिरकने लगी। चौथा संज्ञा शब्द है शर्म। तो इसका वाक्य होगा, बिच्छू शर्म से पानी पानी हो गया। पांचवा संज्ञा शब्द है बेटी। इसका वाक्य होगा, माँ ने बेटी से कहा, तुम बहुत समझदार हो गई हो। इकाई में प्रयुक्त मुहावरों में से किन्हीं तीन मुहावरों को रेखांकित कीजिए और उनका अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो बच्चों, हमें ये जो इकाई है समझदार नन्ही, उनमें जो मुहावरों का उपयोग किया गया है उनमें से किन्हीं तीन मुहावरों को पसंद करना है और उनका अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग करना है। तो आइए अब हम तीन मुहावरे ढूंढते हैं और उनका वाक्य प्रयोग करते हैं। पहला है अनसुनी करना। अनसुनी करना मतलब ध्यान न देना। तो इसका वाक्य प्रयोग होगा, बिच्छू नन्हे की बात अनसुनी कर कर आगे बढ़ गया। दूसरा मुहावरा है आदत का गुलाम होना। आदत का गुलाम होना मतलब आदत से मजबूर होना। तो इसका वाक्य प्रयोग है, बिच्छू अपनी गंदी आदत का गुलाम है। तीसरा मुहावरा है मन डोलना। मन डोलना मतलब विचार बदलना। तो इसका वाक्य प्रयोग होगा, बिच्छू जब गिड़गिड़ाने लगा तो नन्ही का मन डोल गया। तो बच्चों, आप भी इस तरह दूसरे मुहावरे इकाई में से ढूंढकर उसका अर्थ देकर वाक्य प्रयोग कर सकते हैं।
उसके बाद आगे देखते हैं, निम्नलिखित शब्दों समानार्थी शब्द खोजकर उनका वाक्य में प्रयोग करके लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पे हमें जो शब्द दिए हैं उसके समानार्थी शब्द खोजने हैं, यानी कि ढूँढने हैं और उनका वाक्य में प्रयोग करके लिखना है। तो यहाँ पर उदाहरण भी दिया गया है। नदी यानी कि सरिता, नदी का जो समानार्थी है सरिता, वो दिया गया है और उसका वाक्य में प्रयोग किया है। नर्मदा गुजरात की सबसे बड़ी सरिता है। तो यहाँ पे जो दिए गए हैं शब्द, उनका हमें समानार्थी शब्द ढूंढना है। तो पहला है स्थान। स्थान का समानार्थी होगा स्थल। तो इसका वाक्य प्रयोग कुछ ऐसे होगा, भारत में कई सारे सांस्कृतिक स्थल आए हुए हैं। उसके बाद है स्वभाव। स्वभाव यानी प्रकृति। तो इसका वाक्य होगा, महान पुरुष महान पुरुष अच्छी प्रकृति के लोग होते हैं। उसके बाद है मुसीबत। तो मुसीबत का समानार्थी शब्द हो गया मुश्किल। तो इसका वाक्य प्रयोग है, हम मुश्किल में पड़े ऐसा कोई कार्य हमें नहीं करना चाहिए। उसके बाद है प्रसन्न। प्रसन्न का समानार्थी शब्द होता है आनंद, आनंदित। तो इसका वाक्य प्रयोग है, नन्ही आनंदित स्वभाव की बतख है। पांचवा शब्द है थिरकना। तो इसका समानार्थी है नाचना। थिरकना मतलब नाचना। तो इसका वाक्य होगा, नन्ही प्रसन्न होकर थिरकने लगी। आगे का देखते हैं बच्चों, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखिए। तो इसमें हमें जो शब्द दिए हैं उनको शब्दकोश के क्रम में लिखना है। शब्दकोश के क्रम में यानी कि क से ज्ञ तक के जो शब्द आते हैं उन्हें बारी बारी सही क्रम में लिखना है। तो हम शुरू करेंगे। तो पहला जो है वो आएगा डंक, फिर दूसरा आएगा नदी, फिर तीसरा आएगा बिच्छू, चौथा आएगा मुसीबत और पांचवा आएगा शैतानी। तो बच्चों, आप इस तरह दूसरे शब्द इकट्ठे कर कर अपने आप शब्दकोश के क्रम में लिख सकते हैं। अब आगे का प्रश्न, नीचे दिए गए चित्र को देखकर दो दो वाक्य लिखिए और कहानी बनाइए। तो बच्चों, यहाँ पे आप चित्र देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक कबूतर झाड़ की टहनी पर बैठा है और चींटी जो है पानी की धारा में बहती जा रही है। तो इसके दो वाक्य हो गए। चींटी जो है वो पानी की धारा में बह रही थी, इधर उधर ऊपर नीचे हो रही थी। कबूतर ने यह देखा। दूसरा वाक्य होगा, कबूतर ने यह देखा। फिर इस चित्र में आप देख सकते हैं कि कबूतर जो है वो पत्ता लेकर चींटी को बचा रहा है। तो इसका उत्तर होगा, कबूतर ने चींटी को देखा तो उससे एक विचार आया। दूसरा वाक्य है, कबूतर अपने मुँह में पत्ता लेकर चींटी को बचा रहा है। उसके बाद है, इस चित्र में आप देख सकते हैं कि कबूतर झाड़ की टहनी पर बैठा है और शिकारी जो है वो उसके सामने बंदूक ताके हुए खड़ा है। तो इसका, इसके दो वाक्य होंगे, कबूतर झाड़ की टहनी पर बैठा है और चींटी ने, दूसरा वाक्य होगा, चींटी ने शिकारी को निशाना ताके हुए देखा। फिर यहाँ आप देख सकते हैं कि निशाना जो है चुक गया है, चींटी हो जो है वो काट रही है शिकारी को और कबूतर उड़ गया है। तो इसका वाक्य प्रयोग होगा कि चींटी को याद आया कि कबूतर ने मुझे बचाया था, तो इसलिए वो जो है वो शिकारी को काटता है। तो इसके दो वाक्य हो गए, चींटी शिकारी को काटती है तो निशाना चुक गया। दूसरा वाक्य हो गया, निशाना चुकने से गोली की आवाज़ आने पर कबूतर है वो उड़ गया।
अब आगे है, नीचे दिए हुए वर्णों से पांच पांच शब्द बनाइए। तो इसमें पांच वर्ण दिए हैं, भ, व, र, न, ग। तो पहले हम भ से शुरू होने वाले वर्ण से पांच पांच शब्द बनाएंगे। तो भ से शुरू करते हुए पहला शब्द है भावना, दूसरा है भक्ति, तीसरा है भजन, चौथा है भाई और पांचवा है भिक्षा। तो ये सब, ये पांच शब्द भ से शुरू होने वाले थे। अब हम व से शुरू होने वाले शब्द देखेंगे। तो व से शुरू होने वाले पांच शब्द हैं, पहला वचन, दूसरा वंदना, तीसरा विरक्त, चौथा वाणी और पांचवा है वार। तो ये पांच शब्द, पांच शब्द जो है वो हमने व से शुरू होने वाले देखे। अब हम र से शुरू होने वाले शब्द देखेंगे। तो र से शुरू होने वाले में पहला है रमा, दूसरा है राग, तीसरा है रानी, चौथा है राजा और पांचवा है राधा। उसके बाद हम न से शुरू होने वाले शब्द देखेंगे। उसमें पहला है नमन, दूसरा है नैना, तीसरा है निशा, चौथा है नगाड़ा और पांचवा है नाखून। उसके बाद हम ग से शुरू होने वाले शब्द बनाएंगे। तो ग से शुरू होने वाले में पहला है गीता, दूसरा है गूंज, तीसरा है गाना, चौथा है गाय और पांचवा है गगन। तो बाल दोस्तों, आप भी घर पर इस तरह कुछ वर्ण लेके उसमें से शब्द बना सकते हैं। तो ये जो मैंने आपको समानार्थी शब्द करवाए, मुहावरे करवाए, संज्ञा शब्द करवाए और ये वर्ण वाले शब्द करवाए, तो ये सब आपको अपने होमवर्क में लिखना है और याद करना है। अस्तु।